Welcome to Priyansi study point. Hello दोस्तों, सामान्य ज्ञान के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम SSC, railway, army, police exam और सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को जानेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का हमारा पहला प्रश्न। हमारा पहला प्रश्न है, चोल प्रशासन की मुख्य विशेषता क्या थी? चोल प्रशासन की मुख्य विशेषता क्या थी? तो ये ग्रामीण स्वायत्तता चोल प्रशासन की मुख्य विशेषता थी। हमारा अगला प्रश्न है, रेशम के कीड़े का भोज्य पदार्थ क्या है? रेशम के कीड़े का भोज्य पदार्थ क्या है? तो शहतूत की पत्ती है रेशम के कीड़े का भोज्य पदार्थ। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, किस शासक ने ग्रांड ट्रंक रोड का निर्माण कराया था? किस शासक ने ग्रांड ट्रंक रोड का निर्माण कराया था? तो शेर शाह सूरी ने ग्रांड ट्रंक रोड का निर्माण करवाया था। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, ए मेरे वतन के लोगों देशभक्ति गीत किसने लिखा है? ए मेरे वतन के लोगों देशभक्ति गीत किसने लिखा है? तो प्रदीप ने लिखा है ए मेरे वतन के लोगों देशभक्ति गीत। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, वायु का दबाव किसके कारण होता है? वायु का दबाव किसके कारण होता है? तो घनत्व के कारण वायु का दबाव होता है, घनत्व के कारण। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, वायुमंडलीय दाब मापने का पैमाना है। वायुमंडलीय दाब मापने का पैमाना है तो बैरोमीटर से वायुमंडलीय दाब मापा जाता है, बैरोमीटर से। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, अमीबा में कुल कितने सेल यानी कोशिका होते हैं? अमीबा में कुल कितने सेल यानी कोशिका होते हैं? तो एक होता है अमीबा में कोशिका। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, नागालैंड भारत का विधिवत राज्य कब बना? नागालैंड भारत का विधिवत राज्य कब बना? तो उन्नीस में नागालैंड भारत का विधिवत राज्य बना। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, उत्तर पूर्व सीमांत रेलवे में सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन है। उत्तर पूर्व सीमांत रेलवे में सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन है तो ये सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन मालीगांव है, सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल करता है। मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल करता है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, हीटर के तार किस चीज़ के बने होते हैं? हीटर के तार किस चीज़ के बने होते हैं? तो नाइक्रोम के बने होते हैं। हीटर के तार नाइक्रोम के बने होते हैं। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, लोहे पर जंग लगने से उसका भार बढ़ता है। लोहे पर जंग लगने से उसका भार जो है बढ़ जाता है।
हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली असम के किस जिले में स्थित है? विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली असम के किस जिले में स्थित है? तो ये पातालपुरी में स्थित है। विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली ये पातालपुरी में स्थित है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, ध्वनि की चाल अधिकतम किसमें होती है? ध्वनि की चाल अधिकतम किसमें होती है? तो स्टील में होती है। ध्वनि की अधिकतम चाल स्टील में होती है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, किसे भविष्य की धातु कहा जाता है? किसे भविष्य की धातु कहा जाता है? तो टाइटेनियम को भविष्य की धातु कहा जाता है, टाइटेनियम को। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, कौन सा तत्व स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है? कौन सा तत्व स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है? तो सल्फर जो है ये स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है, सल्फर स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, दिल्ली की सुल्तान रजिया सुल्तान किसकी पुत्री थी? दिल्ली की सुल्तान रजिया सुल्तान किसकी पुत्री थी? तो ये शम्स उद दीन की पुत्री, पत्नी, पुत्री थी। दिल्ली की सुल्तान रजिया जो सुल्तान है किसकी पुत्री थी? तो शम्स उद दीन की पुत्री थी। I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए। अगर आपने हमें हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में कुछ अन्य बेहद ही महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।